हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? आई होप आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं malai kofta की recipe लेके आई हूँ। अगर आप इसे एक बार बनाएंगे तो restaurant वाली malai kofta लाना भूल जाएंगे, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। तो मैंने यहाँ पे फटे हुए दूध ले ली थी, तो मेरे घर में दूध फट गए थे, तो सोची क्यों ना इसका कुछ नया सब्जी बना लूँ। तो मैंने यहाँ पे ये 200 ग्राम लगभग छेने होंगे, तो मैं छेने को हल्के हल्के हाथों से अच्छी तरह से मसल ली। उसके बाद मैं छेने में डाल दी एक चम्मच चावल के आटे, एक चम्मच बेसन, आधी छोटी चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। उसके बाद मैं सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लूँगी। तो मैं इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं कर रही हूँ और थोड़ी सी बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दी और सभी चीज़ों को मैं अच्छी तरह से इसे मसल मसल के एक डो की तरह रेडी कर लूँगी। सो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आप यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। पनीर को भी फेल कर देंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो मैंने बनाई तो सोची क्यों ना अपना फैमिली से शेयर करूं। तो ये देखिए अच्छी तरह से ये एक सॉफ्ट डो की तरह रेडी हो गया है। तो अब मैं इसकी छोटी-छोटी लोई काट लूँगी और इसे हाथों में लेके एक बॉल्स की तरह इसका शेप दे दूँगी। और ये देखिए मेरे सारे बॉल्स रेडी है। तो अब मैं यहाँ पे गैस ऑन करके कढ़ाई को रख दी हूँ और कढ़ाई में मैंने सरसों तेल डाल दी। तो तेल गर्म जब हो जाए तो मैं इसमें एक एक करके सारे बॉल्स डाल दूँगी। तो उसे चम्मच या कलछी से ना चलाएं, उसे कढ़ाई को ऐसे पकड़ के हल्के हल्के हाथों से उसे ऐसे हिला दें ताकि वो कढ़ाई के तले में चिपके ना और वो आसानी से फ्राई हो जाए। तो मैंने यहाँ पे गैस की फ्लेम को लो मीडियम फ्लेम पे कर दी हूँ और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर ली। और ये देखिए गोल्डन ब्राउन बिल्कुल हो गई है। तो अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। सो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे कढ़ाई में फिर से तेल डाल दी और तेल में एक छोटी चम्मच जीरे, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक हरी इलायची, एक लौंग और 3 से 4 काली मिर्च, सभी चीज़ों को मैं डाल दी और इसे अच्छी तरह से चटकने देंगे। तो ये देखिए अच्छी तरह से वो चटक गई है। तो अब मैं इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डाल दूँगी तो गैस की फ्लेम को मैंने लो मीडियम फ्लेम पे ही रखी हूँ और प्याज को थोड़ी सी ब्राउन होने तक भून लूँगी। और ये देखिए प्याज जो है वो ब्राउन हो गई है तो मैं इसमें मसाले में लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट डाल दी और मसाले को थोड़ी देर में भून लूँगी। उसके बाद मैं इसमें सूखे मसाले ऐड करूँगी। तो सूखे मसाले में स्वाद अनुसार नमक, एक छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच के करीब मैं डाल दी इसमें हल्दी पाउडर और एक चम्मच मैं इसमें काली मिर्च और जीरे का पाउडर डाल दी और सभी मसालों को मैं अच्छी तरह से भून लूँगी। उसके बाद मैं इसमें बारीक कटा हुआ टमाटर डाल दूँगी। मसाले को थोड़ा सा भून लें, नहीं तो जो टमाटर है वो अच्छी तरह से मसाले को नहीं भूनने देती हैं। सो ये देखिए मसाले भून गई थी तो मैं इसमें बारीक कटा हुआ टमाटर डाल दी और इसे थोड़ा देर चला के मैं इसे एक ढक्कन से थोड़ी देर तक ढक दी ताकि ये उसके भाप से अच्छी तरह से गल जाए। और ये देखिए टमाटर जो है वो सॉफ्ट हो गई है। तो मैं उसमें मसाले वाली थोड़ी सी पानी डाल दी और उसे लगातार दो मिनट तक भूनूँगी। सो फ्रेंड्स, मसाले को जितना भूनेंगे उसका स्वाद उतना ही अच्छा आएगा। तो अब मैं इसमें एक चम्मच के करीब डाल दी मेथी पाउडर, इससे इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। और मेथी पाउडर डाल के मैं इसे फिर से थोड़ी देर भून लूँगी। और ये देखिए मसाले जो हैं वो भून के रेडी हो गई है और किनारे से तेल भी छोड़ना स्टार्ट हो गया था। तो अब मैं इसमें ग्रेवी के लिए पानी डाल दी। उसके बाद बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो अब मैं यहाँ पे उबाल आने तक वेट करूँगी। तो मैंने यहाँ पे गैस की फ्लेम को हाई फ्लेम में कर दी हूँ और ये देखिए मसाले से उबाल आना स्टार्ट हो गई है। तो अब मैं इसे एक एक करके सारे मलाई वाले जो कोफ्ते मैंने बनाए थे उसे डाल दूँगी और उसे थोड़ी देर पका लूँगी। और ये देखिए अच्छी तरह से पक के सब्ज़ी जो है वो रेडी हो गई है। तो मैं इसे एक प्लेट में सर्व करती हूँ। आप यकीन मानिए फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है ये सब्ज़ी। तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी में थोड़ी सी घर की मलाई जो थी उसे ले ली ताकि सोचे इसका थोड़ा सा लुक भी अच्छा आए, बिल्कुल restaurant जैसा, और खाने का स्वाद भी बढ़ जाए। और ये देखिए malai kofta बनके रेडी है। बाय।